Hello everyone, this is Rahul Bhardwaj and I welcome you all to Pathfinder. Bharat ने recently first electric vehicle friendly highway जो है यहाँ पे इनिशिएट कर दिया है और ये एक बहुत बड़ा अचीवमेंट है। uh, क्योंकि इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को यहाँ पे प्रमोट करने की बात की जा रही है और इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की प्रमोशन के अंदर या उनको फैसिलिटेट करने में सबसे बड़ा चैलेंज ये रहता है कि इलेक्ट्रिक व्हीकल्स जो हैं उनकी रेंज को लेके बहुत एंग्जाइटी होती है। अभी फॉर एग्जांपल जितनी भी है अराउंड 250-300 किलोमीटर की रेंज है, तो उसके बाद उस व्हीकल को, इलेक्ट्रिक व्हीकल को चार्ज करना होगा। इलेक्ट्रिक व्हीकल मतलब वो आपका जैसे हमारा फ़ोन चार्ज होता है इलेक्ट्रिसिटी से, उस तरह से वो गाड़ी चार्ज होगी। उसमें पेट्रोल और डीजल की ज़रूरत नहीं है, आप चार्ज करके इलेक्ट्रिसिटी से चार्ज करके उस व्हीकल को चला सकते हो, that is electric vehicle. इसके अंदर कुछ हाइब्रिड भी होते हैं जो इलेक्ट्रिसिटी से भी चल रहा है और पेट्रोल डीजल से भी चलेगा। तो यहाँ पे हम इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की बात कर रहे हैं और इलेक्ट्रिक व्हीकल के प्रमोशन में ये रेंज एंग्जाइटी बहुत ज़्यादा है। फॉर एग्जांपल ढाई सौ तीन सौ किलोमीटर ये चला, फिर उसके बाद आपको वापस से चार्ज करना है और जनरली चार्ज करने में आठ घंटे तक का समय ऑन एन एवरेज लग रहा है। इसके लिए भी चार्जिंग फैसिलिटी चाहिए आपको, और अगर आप फास्ट काफ़ी तेज़ अगर इस तरह से चार्ज कर रहे हैं तो भी यहाँ पे बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। एक पेट्रोल का आपका टैंक है फुल होने में मुश्किल से पाँच मिनट आपको लग रहे हैं और दूसरी जगह आपको एक घंटा यहाँ पे लग रहा है। तो इंफ्रास्ट्रक्चर, चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत बड़ा ऑब्स्टेकल है। इसके पॉइंट ऑफ व्यू से इंडिया के लिए बहुत अच्छी न्यूज़ है कि इंडिया ने पहला इलेक्ट्रिक व्हीकल friendly Highway यहाँ पे इनिशिएट कर दिया है। पूरी न्यूज़ को डिटेल में आगे देखते हैं। आगे बढ़ने से पहले this is brief introduction about me. ये मेरा टेलीग्राम चैनल है, इस पर आप पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। इसके अलावा और भी काफ़ी सारे फ्री सेशंस हैं, इसके लिए आप मुझे यहाँ फॉलो कर सकते हैं। ये जो electric vehicle friendly highway initiate किया गया है ये दिल्ली चंडीगढ़ हाईवे है और दिल्ली चंडीगढ़ हाईवे इंडिया का पहला इलेक्ट्रिक व्हीकल friendly Highway बन चुका है। किसने यहाँ पे इनिशिएट किया, किस तरह से ये वर्क करेगा, तो भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड जो कि भारत सरकार का ही एक उपक्रम है, पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइज है, अराउंड 63% इंडियन गवर्नमेंट की यहाँ पे ऑनरशिप है और ये मैन्युफैक्चरिंग कर रही है, इंजीनियरिंग एंड मैन्युफैक्चरिंग की एक कंपनी है जो बेसिकली पावर जनरेशन इक्विपमेंट्स है उसमें डील करती है। तो इसकी तरफ से ये आपका इनिशिएट किया गया है और यहाँ पे नेटवर्क स्टार्ट किया जा रहा है with a network of solar based electrical vehicle charging stations. तो ये जो इलेक्ट्रिक व्हीकल के चार्जिंग स्टेशन है ये सोलर पावर्ड होंगे। सोलर पावर्ड होंगे मतलब रिन्यूएबल एनर्जी का ये यूज़ कर रहे हैं, तो ये बहुत ही अच्छी बात है। अदरवाइज़ क्या होगा, अगर आप इलेक्ट्रिसिटी यूज़ कर रहे हैं, वो इलेक्ट्रिसिटी कोयले से बन रही है, थर्मल पावर प्लांट से आ रही है, तो फिर हमारा जो ग्रीन और क्लीन इनिशिएटिव है वो कहीं ना कहीं हैम्पर होता है, क्योंकि आपको जो एनर्जी मिल रही है, इलेक्ट्रिसिटी मिल रही है, वो अगर क्लीन नहीं है तो फिर उतना इफेक्टिव नहीं होगा। लेकिन यहाँ पे सोलर आपके चार्जिंग स्टेशन है जो कि रिन्यूएबल एनर्जी बेस्ड है, तो यहाँ पे कोई भी पॉल्यूशन नहीं होगा, zero percent pollution will be there और व्हीकल्स की तरफ से भी आपका पॉल्यूशन नहीं के बराबर है। तो बी एच ई एल ने इसको इनिशिएट किया है, बहुत अच्छी बात है। और कहाँ पे ये चार्जिंग स्टेशन इन्होंने प्लेस किया है, that is Karnal lake resort. Karnal जो है दिल्ली चंडीगढ़ के बीच के अंदर ही है आपका, करनाल के अंदर इसको सिचुएट किया गया है। और यहाँ पे और भी पूरा नेटवर्क प्लान करने की बात की जा रही है भेल के द्वारा। इंपॉर्टेंस अगर हम बात करें तो इंपॉर्टेंस यहाँ पे देखा जा सकता है कि इलेक्ट्रिक व्हीकल्स या इलेक्ट्रिक कार्स हैं, इनके अंदर 40% का जंप देखने को मिल रहा है। हालांकि ओवरऑल अगर आप देखोगे तो इंडिया के अंदर तो काफ़ी कम है, जितने व्हीकल्स हैं उसमें से 0.07% इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स यहाँ पे हैं। पैसेंजर कार्स की बात हो रही है, नंबर ऑफ़ कार्स की हम यहाँ पे बात कर रहे हैं, और दूसरे व्हीकल्स को इस स्टैट्स में नहीं दिखाया गया है। नॉर्वे और इस तरह के जो कंट्रीज़ हैं वहाँ पे इनका परसेंटेज काफ़ी ज़्यादा है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि इसका इंपॉर्टेंस नहीं रहेगा, क्योंकि आने वाले टाइम में ई कार्स जो हैं ये रिप्लेस करने वाली है फोसिल फ्यूल बेस्ड कार्स को, because of the issues like global warming, climate change, इस तरह के जो इश्यूज क्रिएट हो रहे हैं उसकी वजह से। सेटअप बाय भेल, भेल ने इसको सेटअप किया है और ये फेम स्कीम के अंडर आपका सेटअप हुआ है। तो फेम स्कीम एक बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। फेम uh, जो स्कीम है that is faster adoption and manufacturing of hybrid and electric vehicles in India. ये scheme ministry of heavy industries की है। इसे आपका प्लान तो 2013 के अंदर वैसे कर लिया गया था, अनवील किया गया था 2013 में, आ, लेकिन under the mission, okay, national mission electric mobility ये मिशन है, इसके अंतर्गत इसको लाया गया था। लेकिन इसका जो फर्स्ट वर्जन है 2015 के अंदर सामने आता है। स्कीम क्या कर रही है? स्कीम आपके जो भी इलेक्ट्रिक व्हीकल्स हैं या हाइब्रिड व्हीकल्स हैं उनके इंडक्शन को प्रमोट कर रही है, उनको अफोर्डेबल बना रही है, क्योंकि कॉस्ट एक बहुत बड़ा फैक्टर है। इसके अलावा ये इंफ्रास्ट्रक्चर को क्रिएट करने की बात करती है और इंसेंटिव ये प्रोवाइड कर रही है जो भी हाइब्रिड व्हीकल होंगे, प्लग इन हाइब्रिड व्हीकल है या प्योर इलेक्ट्रिक व्हीकल्स हैं, सबके लिए यहाँ पे इंसेंटिव दिया गया है। इसको इम्प्लीमेंट और मॉनिटर किया जा रहा है national automotive board under the department of heavy industry. FAME scheme जैसा मैंने आपको बताया फर्स्ट फेज इसका 2015 में स्टार्ट हुआ, 2019 तक ये चला और इसके बाद में 2019 में फेम टू स्कीम आपने स्टार्ट किया और ये शुरू में 2022 तक था, but recently government of India की तरफ से इसको 2024 तक एक्सटेंड कर दिया गया है। तो फे, आ, फेम वन जो स्कीम थी वहाँ पे प्राइवेट व्हीकल्स पे भी फोकस किया गया था और फेम टू जो स्कीम है यहाँ पे कमर्शियल व्हीकल्स जो हैं उनको इंसेंटिव दिया जाएगा। जितने भी कमर्शियल लेवल पे आपकी जो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स होंगे उनको यहाँ पे इंसेंटिव दिया जा रहा है और उसके लिए दस हज़ार करोड़ रुपए का ये दिया जाएगा आपको। पूरा बजट लेआउट इस स्कीम का रखा गया है। तो भेल ने जो ये इनिशिएट किया है that is under the FAME one scheme का इसने फ़ायदा लिया और यहाँ पे इसको इनिशिएट किया गया है। जो solar based electrical vehicle charging station है इसको फेम वन के अंडर में इन्होंने इनिशिएट किया है। और।
फेम टू के अंडर में भी हम देखेंगे काफ़ी सारे ओके इनिशिएटिव लिए जाएंगे। इंपॉर्टेंस इसका यहाँ पे है, देखिए ये जो आपने ये जो चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट कर रहे हैं, तो यहाँ पे भेल कह रहा है कि हम आने वाले टाइम में 25 से 30, हर 25-30 किलोमीटर पे ये ईवी चार्जर्स आपका एस्टेब्लिश करेंगे, ताकि जो रेंज को लेके जो एंग्जाइटी है कि हमारी गाड़ी की अगर 250 किलोमीटर पे ख़त्म हो जाती है बैटरी तो फिर उसे हम चार्ज कहाँ करेंगे, क्योंकि अगर चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है तो फिर आप उसको ज़्यादा दूरी पे नहीं ले जा सकते। With in city city drive के लिए अच्छा है, हाईवे पे ड्राइव करने में बड़ी मुश्किल है। तो ये जो रेंज एंग्जाइटी है ये हट जाएगी क्योंकि आपको हर 25-30 किलोमीटर पे चार्जिंग स्टेशंस मिल रहे हैं। ओके, और ये जो सोलर बेस्ड आपके इलेक्ट्रिक व्हीकल चार्जिंग स्टेशन है, इनको रूफटॉप सोलर प्लांट से क्रिएट किया जाएगा, कनेक्ट किया जाएगा, ताकि जो भी एनर्जी हमें आ रही है ये ग्रीन एनर्जी होगी, क्लीन एनर्जी होगी। इंडिया का जो विज़न है एनवायरनमेंट को लेके, इंडिया के जो कमिटमेंट्स है क्लाइमेट चेंज को लेके, उससे ये आपका मिशन बहुत इंपॉर्टेंट है। वो सारे जो गोल्स हैं उनको अचीव करने में इंडिया की हेल्प करेगा। और सेंट्रल गवर्नमेंट काफ़ी पुश कर रही है ई व्हीकल्स को, ग्रीन एनर्जी पे भी हम काफ़ी काम कर रहे हैं। रिसेंटली प्राइम मिनिस्टर ने इंडिपेंडेंस डे स्पीच में इसको मेंशन भी किया था कि जिस तरह से हमारे लिए नेशनल सिक्योरिटी ज़रूरी है, उसी तरह से एनवायरमेंटल सिक्योरिटी ज़रूरी है, क्योंकि व्हीकल्स जो हैं एक बहुत बड़ा पॉल्यूशन का सोर्स है और पॉल्यूशन की वजह से ह्यूमन हेल्थ को भी नुकसान हो रहा है, हमारी हेल्थ पे भी इम्पैक्ट है, एनवायरनमेंट पे भी इम्पैक्ट है, और उसकी वजह से ग्लोबल वार्मिंग, क्लाइमेट चेंज जैसी परेशानियां भी हमें फेस करनी पड़ रही है। तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत अच्छा इनिशिएटिव है, क्योंकि अगर इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप नहीं होगा, चार्जिंग स्टेशन डेवलप नहीं होंगे, तो ई व्हीकल्स की सेल नहीं बढ़ेगी, उनका अडॉप्शन नहीं होगा, ई व्हीकल का अडॉप्शन नहीं होगा, तो हमारा ये जो ओवरऑल एनवायरमेंटल का गोल है वो हमें अचीव करने में कहीं ना कहीं पर डिफ़िकल्टी होगी। अगर हम इंडिया का ट्रैक रिकॉर्ड देखें, इंडिया एनवायरमेंटल जो गोल्स हैं उनको बहुत अच्छे से अचीव कर रहा है, स्पेशली रिन्यूएबल एनर्जी की अगर हम बात करते हैं तो इंडिया ने अपने लिए गोल रखा था 2022 तक हम 175 गीगावाट रिन्यूएबल एनर्जी जनरेट करेंगे। तो यहाँ पे अभी रिसेंटली हम देखें 140 गीगावाट हम ऑलरेडी अचीव कर चुके हैं और अगले साल तक डेफिनेटली हम इसको अचीव कर पाएंगे, ऐसा हम देख सकते हैं। और ये अचीवेबल हमें लग रहा है टारगेट, इसलिए और ज़्यादा एम्बिशियस होते हुए भारत सरकार ने 2030 के लिए 450 गीगावाट, 450 गीगावाट का अपने लिए लक्ष्य रखा हुआ है। तो रिन्यूएबल एनर्जी पे इंडिया अच्छा कर रहा है, एक लीडर के रूप में उभर के सामने आया है। और अगर हम ई व्हीकल्स का अडॉप्शन तेज़ी से करते हैं तो यहाँ पे भी हम एक लीडर के रूप में सामने आ सकते हैं। That's all for today. PDF of the session will be available here. इसके अलावा फ्री क्लासेस के लिए आप मुझे इस लिंक पे फॉलो कर सकते हैं। रेज हैंड के थ्रू आप लाइव क्लास के अंदर अपने डाउट पूछ सकते हैं। इसके अलावा Unacademy से आप जुड़ सकते हैं, जिसमें जीएस प्लस ऑप्शनल का जो सब्सक्रिप्शन है उस पर 45% का डिस्काउंट दिया जा रहा है और इसकी कॉस्ट आपको पड़ रही है 44,000। इसके अंदर आपको ऑप्शनल और जीएस की टेस्ट सीरीज फ्री दी जा रही हैं, नोट्स आपको फ्री दिए जा रहे हैं।
लोन फैसिलिटी का लिंक भी है और आपका सब्सक्रिप्शन नेक्स्ट ईयर Mains तक वैलिड रहेगा। सब्सक्रिप्शन का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप अपनी नीड के अकॉर्डिंग प्लान चूज़ कर सकते हैं। Put the code RBLIVE to get ten percent extra off. Iconic के कुछ एडेड बेनिफिट हैं, okay, doubt, daily doubt solving, personal mentoring. तो ये आपका आइकॉनिक का फ़ी स्ट्रक्चर है। केवल ऑप्शनल के लिए जा रहे हैं तो ये केवल ऑप्शनल का फ़ी स्ट्रक्चर है। एक सितंबर से आपका बैच स्टार्ट हो रहे हैं जहां पे आप अपना सिलेबस पूरा कर सकते हैं। स्पेशली जो बच्चे 2022 के लिए तैयारी कर रहे हैं उनके लिए पूरा प्लान है, यहाँ पे शेड्यूल फिक्स है। तो ये एक सितंबर से आप इस बैच के अंदर एंटर हो सकते हैं जिसमें आपका सिलेबस कंप्लीशन, प्री और Mains फोकस्ड बैच आपके चलाए जा रहे हैं। और यहाँ पे इस डिस्काउंट का भी आप बेनिफिट ले सकते हैं, that is forty five thousand around आपको ये कॉस्ट पड़ रहा है विद फोर्टी फाइव परसेंट डिस्काउंट। हर संडे कॉम्बैट होता है, इसके अंदर पार्टिसिपेट करके आप काफ़ी सारी स्कॉलरशिप जीत सकते हैं, फ्री टेस्ट सीरीज का बेनिफिट ले, ले सकते हैं। That's all for today. Don't forget to like, share and subscribe. All the best. Have a great day.